गुद मॉर्णिंग क्लास माइनम इस अनुमेरा तोड़ाइब दिसकस्ट अबाउन दा बैनफिट ओ बेभी मसाज ठीक है जो हम बेभी को मसाज जीते हैं तो उसके क्या बैनफिट हो जुकते है ठीक है बेभी मसाज इस अवंडरफूर वेय तो हेल्प स्रेंथन यू बॉंड ठीक है फरस्ट अफल के बेभी मसाज क्या है एक ऐसा वे है जिसके साथ क्या है बांडिंग को इंक्रीज किया जा सकता है एक परसन के दूसरे परसन में मतलब बेरंट्स और बच्चे में ठीक है इसे क्या होता है बच्चे की जो मतरनल है मतरनल्टी है वो भी अच्छी रहती है और जो चैनल बांडिंग है वो हेल्प करता है फ्यूचर में ठीक है अगर उसको पता होगा अच्छी बांडिंग कैसे होती है तो नेक्स्ट फ्यूचर में उसके काम आएगा ठीक है क्या है बच्चा क्या सूथिंग रहेगा ठीक है स्मूथ्ली फील करेगा अच्छा कंफर्टेबल फीट करेगा और क्या है रोएगा भी नहीं ठीक है मतलब की रिलक्शन आजाएगी क्राइंग नैस में सेकिन है एट डायेशन है रिलीव कॉली गैस और कांस्टिपेशन के बच्चे को पेट की कोई प्राब्लम है गैस है कांस्टिपेशन है तो क्या है इसे मसा से उसको रहत मिलेगी और वो जो कुछ खाया भी है वो भी अच की अकॉर्डिंग नेक्स्टे इन्हांस जो बीब अजस्टमेंट तुन नाइट माय टाइम स्लीप एंड है अगर बच्चे को हम रात को मसाज जीते है तो उसके साथ क्या है उसका जो स्लीपिंग ड्यूरिंग पैट रहना है थोड़ा ज्यादा हो जाता है मतलब कि वह आरा एज़े टिस्टा कुछ ऐसे है तो इससे बड़ी तो आधा उसको रिल्यूजल मिलती है अगर तीत बगार उसको निकार रहा है तो उससे भी पीपिन में थोडी रहत मिलती है help develop good muscle tone अच्छी बाडी में चुस्त हो जाता है attempt बैशे कि इंकरीजमेंट हो जैके उसमेंसर्षट में इंक्रीजमेंट आती है अच्छे मिन सिस्टम बनता बढ़ता है है इंप्रूव भी में उप्रूवमेंट आती है ठीक है मैं दरी कोह ड्राई श्कीन जो कुछ बच्चे की बाड़ी जो है बाड़ी थोड़ी अच्छी रहती है तो बच्चे को का पकड़ने भी असानी रहती है ठीक है यह थे पॉइंट्स बेनिफिट ओफ मसाज यह देख लेना